महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर जन एकता जन अधिकार मंच के बैनर तले कई संगठनों ने शिमला स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि अर्पित की और संविधान बचाओ शपथ ली और मौन प्रदर्शन किया। मंच ने एनआरसी और सीएए का विरोध किया और केंद्र की सरकार पर देश को धर्म के आधार पर बांटने के आरोप लगाए। पूर्व शिमला मेयर और सीपीआईएम नेता संजय चौहान ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार लोगों को धर्म और जाति के आधार पर बांट रही है, जो देश के संविधान की धारणा के खिलाफ है। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि के मौके पर हर साल सरकार का कोई प्रतिनिधि उनको श्रद्धांजलि देने पहुँचता था, लेकिन इस बार केवल कुछ अधिकारी ही श्रद्धांजलि देने पहुँचे हैं। सरकार का कोई भी मंत्री शहीदी दिवस पर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने नहीं आया, जो कि राष्ट्रपिता का अपमान है। सरकार को इसको लेकर अपना स्पष्टीकरण देना चाहिए। वहीं प्रदेश युवा कांग्रेस ने भी महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर एनआरसी और सीएए का विरोध किया और देश में राष्ट्रीय बेरोजगारी रजिस्टर बनाने की मांग की। युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मनीष ठाकुर ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार असल मुद्दों से लोगों का ध्यान हटाने के लिए संविधान विरोधी निर्णय ले रहे हैं। युवा कांग्रेस ने देश के बेरोजगारों के लिए एक रजिस्टर बनाने की मांग कर की है, जिससे पता चल सके कि देश में कितने लोग बेरोजगार हैं। देश के युवाओं को रोजगार की जरूरत है, न कि एनआरसी और सीए की। केंद्र की भाजपा सरकार नाथूराम गोडसे, जो कि आरएसएस की विचारधारा से संबंध रखता था, उसका समर्थन करती है, जबकि लोगों को दिखाने के लिए महात्मा गांधी का गुणगान करते हैं।
ही के दिन 30 जनवरी 1948 को हिंदुत्ववादी कुछ एक्सट्रीमिस्ट के द्वारा आज़ादी के लड़ाई के नायक राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या की गई थी। और ये दिवस पूरे देश में आज जो है शहीदी दिवस के तो रूप में मनाया जाता है। हम आज जो यहाँ पर विभिन्न संगठन उपस्थित हुए और आज रिज मैदान पे महात्मा गांधी जी की प्रतिमा के सामने हमने जो है अभी संविधान की प्रस्तावना जो है वो पढ़ी है। इस संविधान की प्रस्तावना जिसका मूल उद्देश्य है इस देश के अंदर किस प्रकार से प्रत्येक जात को, प्रत्येक धर्म को, प्रत्येक व्यक्ति को जो है अभिव्यक्ति की जो आज़ादी होगी, उसको जो है पूरी तरह से इस संविधान के अंदर जो है प्रस्तावित किया गया था। और आज हमने इस प्रस्तावना के माध्यम से देश के अंदर जो संविधान को खतरा पैदा करने वाली ताकतें हैं, देश के अंदर जिस प्रकार से आज देश को धर्म के नाम पर बांटने का काम किया जा रहा है, मैं समझता हूं इस धार्मिक समन्वय को बनाने में महात्मा गांधी जी का एक बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि जब उस समय भी जो है हिंदू मुस्लिम की बात जो है कुछ संगठन कर रहे थे, तो तब इन्होंने कहा था कि ये देश के अंदर जो है सभी धर्मों को जो है समान अधिकार जो है दिया जाना चाहिए, जिसके कारण इनकी हत्या हुई थी। मैं समझता हूं आज दोबारा से जो है कुछ ताकतों के द्वारा इस प्रकार का माहौल जो है तैयार किया जा रहा है। ये प्रदेश के और देश के प्रत्येक नागरिक की आज जिम्मेवारी है कि जो संविधान जो है इस देश के अंदर देश की जनता को सुरक्षित, उनको अधिकार की जो व्याख्यान करता है उसकी रक्षा करने के लिए जो है वो आगे आना पड़ेगा। उसी कड़ी में आज जो है तमाम जो कर रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से देश के अंदर आज देश को एनसीआर, ये सीए और एनपीआर के नाम पर जो बांटने का कार्य किया जा रहा है, हम लोग जो है आज इस प्रदर्शन के माध्यम से इसका भी विरोध कर रहे हैं। और ये तमाम संगठनों के द्वारा जो है पूरे देश के स्तर पर जो है इस आज 30 जनवरी को जो है शहीदी दिवस में ये एनआरसी, सीए और एनपीआर का विरोध भी जो है वो किया जा रहा है।
संजय जी, शहीदी दिवस के।
गांधी जी की पुण्यतिथि है तो उसको पूरे हिंदुस्तान के अंदर शहीदी दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। और जो हमारा जो आज का जो शांतिपूर्वक प्रदर्शन है, एनआरसी एनआरसी और सीएए के खिलाफ नहीं है, एनआरयू के समर्थन में है। NRU national register of unemployed, राष्ट्रीय बेरोजगार रजिस्टर की हम मांग कर रहे हैं, जिसके कि पूरे लीगली हमने तेईस जनवरी को इसको लॉन्च किया था और जिसमें पूरे देश के अंदर हमने एक आंकड़ा जुटाना है बेरोज़गारों का। और ये भी सही है कि इस देश को अगर आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत है तो वो रोज़गार की है। रोज़गार अगर इस देश के युवाओं को मिलेगा तो देश का निर्माण होता है। और आज का दिन हमने इसलिए चुना है क्योंकि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी हमेशा उन्होंने समर्थन किया है रोज़गार का और स्वरोज़गार का। उनका ये मानना था अगर जिस देश के अंदर रोज़गार और स्वरोज़गार होंगे तो वो देश तरक्की कर सकता है, वो देश मजबूत बन सकता है। लेकिन आज इस देश के अंदर जो गांधी जी का जो सपना था वो बिल्कुल नेस्तनाबूद कर दिया गया है। और आज ऐसी विचारधारा इस देश के अंदर राज कर रही है जिसने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या की है। और आज बड़े दुख के साथ और शर्म के साथ बड़ी विडम्बना है कि आज प्रदेश सरकार की ओर से कोई भी उनका मंत्री और कोई भी उनका कोई प्रतिनिधि यहाँ पर इस गांधी जी की पुण्यतिथि को मनाने के लिए यहाँ पर नहीं आया है। ये बात साफ तौर पर स्पष्ट है कि कौन सा व्यक्ति इस देश के अंदर गांधी को समर्थन करता है और कौन गोडसे को समर्थन करता है। इसी बात से इसका अंदेशा लगाया जाता है कि जो गांधी जी को समर्थन करने वाले जो लोग हैं आज यहाँ पर है और गांधी जी का जो विरोध करने वाले लोग हैं वो आज यहाँ पर नहीं है। वो बंद कमरे में तो वो जो आरएसएस का जो एजेंडा है, गोडसे की नीति पर काम करते हैं, लेकिन खुले तौर पर जब वो सार्वजनिक जीवन में आते हैं तो गांधी जी का समर्थन करते हैं। लेकिन ये दोहरी जो नीति है वो आज आप लोग के सामने बिल्कुल स्पष्ट तौर पर दिख रही है। और हम अभी पूरे देश के अंदर और पूरे प्रदेश के अंदर इस तरह का हमने ये शांतिपूर्वक प्रदर्शन रखा है। हमारी यही मांग है कि राष्ट्रीय बेरोजगार रजिस्टर की एक स्थापना होनी चाहिए, एक पंजीकरण होना चाहिए, जिसका हमने टोल फ्री नंबर रखा है और जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की जो सोच है उसके लिए आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं।
टोल फ्री नंबर बताएँगे क्या है?
टोल फ्री नंबर है eight one five one double nine double four double one, eight one five one double nine double four double one. इस पर जो बेरोज़गार जो युवा है और जो और भी नागरिक है जो मांग करना चाहता है कि इस देश के अंदर सीए और एनआरसी की जगह जो मुद्दे हैं जिनकी राजनीति होनी चाहिए, बेरोज़गारों को रोज़गार चाहिए, तो उसके लिए बेरोज़गार रजिस्टर की मांग को लेकर हमने ये कैंपेन चलाया है और तेईस जनवरी से हमने ये कैंपेन शुरू किया है और आने वाले बजट सेशन तक ये कैंपेन चालू रहेगा और जो आंकड़ा पूरे प्रदेश और देश में इकट्ठा होगा उसको हम केंद्र सरकार को भेजेंगे कि इस देश के युवाओं की क्या मांग है। तो आज का दिन हमने इसलिए चुना है और बड़ा पवित्र दिन है जिस दिन इस देश को आज़ादी दिलाने वाले हमारे जो राष्ट्रपिता है महात्मा गांधी जी की, जिनकी नाथूराम गोडसे जो कि आरएसएस विचारधारा का समर्थक है, उसने हत्या की थी और उसी शहीदी दिवस को हमने आज चुना है। धन्यवाद।
बहुत ही खेदजनक है, क्योंकि जिस प्रकार से मेरा इस शहर से लगाव रहा है, मैंने जब से होश संभाली है, शायद जिस प्रकार का शहीदी दिवस इस वर्ष मनाया गया है सरकार के द्वारा, ये कभी भी मनाया नहीं गया है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कोई भी सरकार की कैबिनेट की तरफ से जो है वो इस शहीदी दिवस में उपस्थित नहीं था। केवल मात्र औपचारिकता के तौर पर कुछ अधिकारी जो है यहाँ पर चले गए। और ये मैं समझता हूँ कि सरकार की इसके पीछे क्या मंशा है, ये सरकार को जो है स्पष्ट करनी चाहिए, क्योंकि ये पूरे देश के अंदर जो है ये आज शहीदी दिवस मनाया जा रहा है, क्योंकि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जो योगदान इस देश की स्वतंत्रता में है और उसके बाद जो है इस देश के अंदर जो प्रस्तावना, संविधान की प्रस्तावना के लिए योगदान है, मैं उसको भुलाया नहीं जा सकता। ये प्रदेश की सरकार को, माननीय मुख्यमंत्री को जो है इसका जवाब देना चाहिए। और विडंबना ये है, हमें भी जो है सात साल से जो है इस कार्यक्रम के लिए इनवाइट किया जाता था यहाँ पर जब से हम नगर निगम में थे, पर इस बार हमें भी जो है उस प्रकार का न्योता जो है सरकार की ओर से नहीं मिला है। सरकार की क्या मंशा है, सरकार क्यों ऐसा कर रही है, सरकार क्यों इस महत्वपूर्ण योगदान के दिवस को जो है नजरअंदाज कर रही है, मैं समझता हूं सरकार को जो है इस पर स्पष्टीकरण देना चाहिए।